Welcome to our channel दोस्तों। अगर आपका यूटी है, पेपर है, टर्म टू है, कुछ भी हो, चालीस नंबर का पेपर हो, अस्सी नंबर का पेपर हो, कोई सा भी पेपर हो, अगर Depreciation आ रहा है और आपको बिल्कुल थ्योरी कुछ नहीं समझ आ रहा तो बिल्कुल सही वीडियो में इस वीडियो को देखने के बाद आपको ये चैप्टर अच्छे से आ जाएगा, जिसके अंदर मैं कंप्लीट One Shot Theory, हाँ जी आप चेक कर सकते हो सारा Depreciation क्या होता है, कैसे निकालते हैं, क्या कैलकुलेट करते हैं, सारे नोट्स इस पीडीएफ में आपको मिल जाएंगे। करना क्या है, वीडियो को टिल एंड तक देखना है। करते हैं वीडियो को जल्दी से स्टार्ट। हम बात कर रहे हैं आज इस वीडियो के अंदर क्या दोस्तों, Depreciation। जो पुराने स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है, तो एक वीडियो मतलब एक वीक बाद वीडियो आ रही होगी, थोड़ा सा लेट हो गया, थोड़ा सा काम में फंस गया था मैं, इसलिए मैं दोबारा से वन शॉट स्टार्ट कर दिया। बाकी आप लोगों से एक थोड़ा सा प्रॉपर आप क्या कर सकते हो, हेल्प कर सकते हो। आपको करना क्या है दोस्तों, जो भी आपको वन शॉट चाहिए, जिस भी टॉपिक पे, जो भी आपको क्या करना है, कमेंट करना है, चाहे आप इकोनॉमिक्स हो, बिजनेस स्टडीज़ हो, मैथमेटिक्स हो, कोई सा भी सब्जेक्ट हो, Commerce से रिलेटेड सारा हम पढ़ाते हैं। करना क्या आपको जो भी डाउट लगता है कुछ भी कमेंट करना है इस वीडियो के अंदर, बिना टाइम वेस्ट करके आप प्रॉपर एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले आपके दिमाग में आएगा सर Depreciation क्या होता है। आप Depreciation पढ़ रहे हो, आपने देखो सेकंड चैप्टर, सेकंड चैप्टर के अंदर ही Depreciation पढ़ के आए थे। Depreciation क्या पढ़ाते थे आपको कि Depreciation का मतलब क्या होता है, असेट, जो आपका असेट होता है उसकी वैल्यू में क्या होना, कमी आना। अब असेट की वैल्यू में ऐसे कैसे कमी आ जाती है, बहुत सारे एग्जाम्पल से समझते हैं इस टॉपिक को। जैसे मान लो मैंने एक कार ली एक शोरूम से, क्या ली मैंने दोस्तों, एक कार खरीदी शोरूम से। आपको पता होना चाहिए, अगर मान लो इस कार को मैंने ट्वेंटी लाख का खरीदा शोरूम से, जैसे ये शोरूम से बाहर चली जाती है इसकी वैल्यू बेटा क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ऐसा कौन कहता है, ऐसा हमारे accounts के कंसेप्ट्स कैसे कैसे आप चेक करो, जब आपने खरीदी थी तो वो फर्स्ट हैंड कार थी, अगर आप इसको बेचोगे तो वो सेकंड कार होगी, सेकंड हैंड। क्या होगी, सेकंड हैंड। अब आप बोलोगे सर हमने तो यूज़ ही नहीं कर, यूज़ करने से कुछ नहीं होता, उसकी वैल्यू क्या कंसिडर की जाएगी कि भाई वो सेकेंड हैंड हो गई। और कौन से एग्जाम्पल से, जैसे मान लो ये मैं फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ, जब मैंने इसको ख़रीदा था इसकी वैल्यू टेन के थी, आज मैं इसको बेटा बेचूंगा तो ये कितने रुपए का बिकेगा, तीन का या दो हज़ार का। ये जो भी चीज़ें वैल्यू कमी आ रही हैं, क्या सारी चीज़ें ही क्या होती हैं, Depreciation ही बोला जाता है इन सबको। Depreciation किस पे लगाया जाता है बेटा, फिक्स्ड असेट पे। किस पे, फिक्स्ड असेट। जितनी भी आप लॉन्ग टर्म तक असेट्स यूज़ करते हो उसी चीज़ को क्या कहते हैं, असेट में जो भी कमी आ रही है, चाहे वो गिर गए, टूट गए, एक्सीडेंट हो गया, चाहे फैशन में चेंज आ जाए। जैसे अभी चेक करो, मेरे पास एक आईफोन, मान लो आईफोन फोर्टीन है, अब मार्केट में आप चेक कर पा रहे हो कि आप बोलोगे सर 15 भी अवेलेबल है, 16 भी अवेलेबल है, तो क्या मेरे आईफोन की वैल्यू ज़्यादा होगी या बाकियों की? ऑब्वियस ही बात है बाकियों का प्राइस इससे क्या होगा, ज़्यादा होगा। अगर मैं इसको यूज़ भी नहीं कर रहा तब इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। इसी चीज़ को हम क्या कहते हैं, depreciation. अब क्वेश्चन आता है कि हम ये क्यों पढ़ रहे हैं यहाँ पर। इस चैप्टर में बेसिकली आपको यहाँ पर सिखाया जाएगा कि depreciation निकालते कैसे। हमने तो एक थ्योरी पढ़ ली कि depreciation ये होता है, ऐसे होता है, निकलता है, बट नाउ क्वेश्चन आता है हाउ टू कैलकुलेट depreciation, निकालते कैसे, वही इस वीडियो में हम आपको सिखाएंगे। चलिए अगेन इसके अंदर हम ओनली प्रैक्टिकल की बात नहीं कर रहे, ओनली थ्योरी बात कर रहे हैं। प्रैक्टिकल का वीडियो के लिए आपको क्या करना है दोस्तों, कमेंट करना है ताकि हमें थोड़ा सा मोटिवेशन मिले, तभी हम आपको लिए क्या करेंगे, एक वीडियो बनाएंगे जहाँ पर हम प्रैक्टिकल जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो सकते हैं वो प्रैक्टिकल करा दिए जाएंगे। उसके लिए एक ही गुजारिश है, कमेंट करिए, जितने ज़्यादा कमेंट होंगे उसके हिसाब से हम प्रॉपर वीडियो बना देंगे। यहाँ पर क्या रहा है, मीनिंग ऑफ depreciation. भाई depreciation का मीनिंग, डेफिनेशन समझते हैं। Depreciation is the reduction in the value of asset. Asset की वैल्यू में क्या आना बेटा, कमी आना। अलग अलग रीजन हो सकते हैं। क्या क्या रीजन हो सकते हैं अगर आप ध्यान से देखें, वियर एंड टीयर, अगर आपकी असेट में कोई खरोच आ गया, फट गया, कट गया, कुछ भी हो गया तब। अगला आता है fluctuation of time, that means अगर टाइम बीत रहा है उससे भी असेट की वैल्यू कमी आ जाती है। जैसे आप चेक करो अभी आईफोन का लेटेस्ट मॉडल आ रखा है 16, कुछ टाइम बाद अगले ईयर ही सितंबर में अगला लॉन्च हो जाएगा 17, फिर 18, 19। चेक करो जो बाकी मॉडल्स की हैं, जो एक्स आर हैं, एक्स एस है, इनकी वैल्यूज़ क्या हो रही है, कम हो रही है। ऑब्सोलेसेंस और एक्सीडेंट, अगर उसमें क्या हो गया, उसमें कोई चोट लग गई, टूट फाट गई, तब भी क्या होता है, उसकी एसेट की वैल्यू कमी आती है। इसी को आप depreciation कहते हो। ना क्वेश्चन आता है अगला आपके दिमाग में, सर depreciation के कॉजेस क्या होते हैं। अगेन इस पीडीएफ का लिंक बायो में मिल जाएगा, ज़रूर जा करके डाउनलोड कर लो, फ्री ऑफ कॉस्ट में, कोई दिलबाजी नहीं है। प्लस मैं कुछ चीज़ें ऑन द वीडियो करवा रहा हूँ तो उस चीज़ को ज़रूर नोट करना, वो प्रॉपर पीडीएफ में मेंशन नहीं है तो उसके लिए नोटबुक ज़रूर ले लें। कॉजेज़ कौन कौन से रीजंस है जिससे क्या होता है depreciation लग जाता। तो पहला आता है बेटा वियर एंड टीयर, यानी अगर असेट में कोई फिजिकल डिस्टॉर्शन होता है, यानी कट फट गया असेट आपका, टूट टाट गया, उससे भी आपकी वैल्यू क्या हो जाती है, असेट की कम हो जाती है। जैसे मैं ये यूज़ कर रहा हूँ, अगर मैं इसको घेर देता हूँ उसकी वैल्यू कम हो जाएगी। मान लो मैंने नया लिया 15,000 का, मैं इसको घेर दूँ, डेंट आप चेक कर सकते हो, बहुत सारे यूट्यूब चैनल है, बहुत सारे इंस्टाग्राम के पेजेस है, यहाँ पर आईफोन मिलते हैं, डेंट डेंट लग गया तो इसकी 10,000 वैल्यू कम कर देंगे, ये लग गया, नाम नहीं ले सकते हम किसी का, आप देख लेना। अगला आता है ऑब्सोलेसेंस। ऑब्सोलेसेंस का मतलब होता है चेंज इन टेक्नोलॉजी। अब आप चेक करो, अभी बेटा फाइव जी फ़ोन आ रहे हैं, कुछ टाइम बाद सिक्स जी आएंगे, सेवन जी आएंगे, जो ओल्ड मॉडल्स हैं उनकी वैल्यू ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी।
अगला है टाइम के हिसाब से भी आपकी एसेट की वैल्यू क्या हो जाती है, कम हो जाती है। और अगला आता है डिप्लेशन। डिप्लेशन टर्म किसे यूज़ करते हैं, जब आप नेचुरल रिसोर्स की वैल्यू में कमी आ जाती है तो उधर आप क्या कहते हो, डिप्लेशन टर्म यूज़ किया जाता है, ध्यान रखना। अब आप लोगों से एक क्वेश्चन है, मेरे को ज़रूर कमेंट करके बताएंगे, एमोटाइजेशन क्या होता है। एमोटाइजेशन क्या होता है, जिसका राइट आंसर होगा उसको मैं पिन कर दूंगा। आगे बढ़ते हैं, आगे जब हम जाएंगे तो भाई Depreciation क्यों कैलकुलेट किया जाता है, ये भी एक जस्ट थ्योरी का टॉपिक है, तो इसको भी ज़रूर देख लेते हैं। खैर एग्जाम में नहीं आता, बट एज फॉर नॉलेज आपको पता होना चाहिए भाई नीड क्या। सबसे पहला आता है करेक्ट प्रॉफिट एंड लॉस। अगर आपको अपनी फर्म का, अपनी फर्म का क्या निकालना है, profit and loss. Profit and loss again कैसे पता चलेगा, जब आपकी एसेट्स की वैल्यू प्रॉपर यूटिलाइज होंगी, कम होंगी, उसके लिए आपको Depreciation निकालना पड़ेगा। प्लस में ट्रू एंड फेयर वैल्यू अगर जानना चाह रहे हैं अपने बिजनेस की कि आपका बिजनेस कहाँ पर लाई कर रहा है, कहाँ पर सपोर्ट कर रहा है, टॉप पे है, मिडल पे है, लो पर है, उसके लिए। प्लस में कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन यानी जितना भी खर्चा हो रहा है बिजनेस के अंदर, इन तीनों रीज़न के लिए आपको Depreciation निकालने की ज़रूरत पड़ती है। आगे आ जाता है मेन दैट इज, जो कि मेन आपको बहुत इंपॉर्टेंट अच्छे से पता होना चाहिए, मेथड ऑफ Depreciation। सबने पढ़ रखा होगा कि एक मेथड होता है एस एल एम, बट कुछ एडिशनल बताते हैं हमारे सब्सक्राइबर्स के लिए, बच्चों के लिए। एस एल एम का दूसरा नाम होता है बेटा original cost method. Full form comment में टाइप कर देना ओरिजिनल कॉस्ट मेथड। एक और नाम बताता हूँ बेटा, फिक्स्ड इंस्टॉलेशन मेथड। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, original cost method, fixed installation method. कभी कभार क्वेश्चन में इसका नाम चेंज करके आपको दे देता है। इस मेथड के अंदर हम क्या मान के चलते हैं या क्या एज्यूम करके चलते हैं, यहाँ पर जो Depreciation लगाया जाता है, एक बार जो आपने असेट खरीदी उसी पे आप रिपीटेड जो भी असेट की वैल्यू थी उस टाइम पे, वो भी कौन सी वैल्यू बेटा, मार्केट वैल्यू, उसी पे आप हमेशा क्या करते हो, Depreciation चार्ज करते हो। तो इसका बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ध्यान रखना है, जो Depreciation होगा वो इक्वल होता है ईच ईयर का। कैसे होता है, क्या निकाला जाता है, सब कुछ अभी प्रैक्टिकल कराऊंगा थोड़ी देर में दूसरा मेथड समझाने के बाद। अगला इसका फॉर्मूला एक बार समझ लेते हैं। अगर आपको एनुअल Depreciation निकालना है, एनुअल का मतलब है बेटा पूरे ईयर का, क्योंकि आप जो Depreciation निकालते हो मंथली वीकली नहीं निकलता, पूरे ईयर का, एक साल का डेप एक बार में निकाला जाता है। उसके लिए आपको चाहिए होता है सी ओ ए। सी ओ ए को क्या कहते हैं बेटा, cost of asset. Cost of asset क्या होता है, वो सारी चीज़ें जो भी एक्सपेंस आपने खर्चा किया, चाहे इंस्टॉलेशन हो, एक्स वाई जेड, वो सारा कॉस्ट ऑफ असेट के अंदर कंसीडर किया जाता है। अगला आता है रेजिडुअल वैल्यू, या कह लो इसका दूसरा नाम होता है स्क्रैप वैल्यू। अच्छे से पता होना चाहिए, स्क्रैप वैल्यू वो वैल्यू जो कि आप कबाड़े के भाव बेच देते हो। आपने मान लो असेट को 10 साल चलाया, उसके बाद आप एज अ इंडियन हम बेच देंगे, हम क्यों फेंकें फालतू में, उसको बेच करके कुछ पैसा आएगा, उसे स्क्रैप वैल्यू। यूजफुल लाइफ आप समझ पा रहे हो कि 10 ईयर 20 ईयर जितने साल लाइफ चली असेट की, इसे कहते हैं एस एल एम मेथड। कैसे निकाला जाता है डेप्थ, थोड़ी देर में हम बताते हैं आपको।
अगले मेथड का नाम समझते हैं। अगले मेथड का नाम को आप किसके नाम से जानते हो? W D V method. W D V method का फुल फॉर्म क्या होता है? रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड। इसके भी हम कुछ नाम बताते हैं, डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड और reducing balance method. Full form जरूर कमेंट में टाइप कर देंगे ताकि आपको भी थोड़ा सा हेल्प मिले। यहाँ पर Depreciation निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, यहाँ पर जो ध्यान रखना है, Depreciation किस पे निकाला जाता है बेटा? Depreciation निकाला जाता है बुक वैल्यू। अब बुक वैल्यू क्या होती है? जो भी एसेट की वैल्यू जो भी है वो जितनी जितनी कम होती जाएगी उतना उतना डेप उसमें चार्ज किया जाता है। प्रॉपर अभी एग्जाम्पल से समझाऊंगा। Depreciation का फॉर्मूला देख लोगे, Depreciation, बुक वैल्यू और Depreciation रेट, जितने रेट से आप लगा रहे हो, ten percent per annum, twenty percent per annum, ये सारा क्वेश्चन में मेंशन होता है। नाउ स्टार्ट करते हैं, एक एक करके दोनों में बात करते हैं। सबसे पहले डिफरेंस क्या, एक एग्जांपल ले रहा हूं ताकि अच्छे से आपको मैं डिफरेंस समझा सकूं। मान लो सपोज मेरे पास एक मशीन है बेटा, एक मशीनरी है, कितने की बेटा? दो लाख की। कोई दिक्कत? इसमें हमें टेन परसेंट पर एनम से क्या लगाना है? डेप निकालना है। इन दोनों मेथड को अच्छे से विद एग्जाम्पल समझा देता हूँ प्रॉपर। फर्स्ट ईयर का मैं डेप निकाल रहा हूँ बेटा, किसके हिसाब से? एस एल एम। तो दो लाख की एसेट थी, गुणे में टेन बाय हंड्रेड, अगेन पूरे साल की बात हो रही है तो ट्वेल्व बाय ट्वेल्व, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसमें अगर आप कैलकुलेशन करें तो बेटा कितना आ जाएगा Depreciation आपका? Depreciation आ जाएगा बेटा बारह से बारह काटोगे यानी ट्वेंटी थाउजेंड। जब आप सेकेंड ईयर का निकालोगे, यहाँ पर जो एस एल एम मेथड कहता है, अगेन जो भी एसेट की वैल्यू थी स्टार्टिंग में उसी पे आप क्या करेंगे, Depreciation कैलकुलेट करेंगे। आप बोलोगे सर ये तो सेम आ रहा है, अगर आप थर्ड ईयर का निकालोगे तब भी क्या आ रहा है, सेम ही आ रहा होगा। तो यहाँ पर पहला पॉइंट ही आपको ध्यान रखना पड़ता है, जो डेप होता है ईच ईयर का वो क्या होता है बेटा, सेम होता है। दूसरा, यहाँ पर जो असेट की वैल्यू होती है एक टाइम पे शून्य यानी ज़ीरो हो जाएगी। कैसे? आप चेक करो, दो लाख पे अगर मैं डेप लगाऊं दस साल तक लगातार बीस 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 कम होकर के एक टाइम पे शून्य हो जाएगी। यहीं पर ही डब्ल्यू डी वी को अगर हम समझना चाहें, अगेन इसका अगर आप फर्स्ट ईयर का डेप निकालेंगे टेन अपॉन में हंड्रेड, ट्वेल्व बाय ट्वेल्व, पहले ईयर का आप चेक करेंगे सेम ही आ रहा होगा फर्स्ट ईयर का। बट इसका कंसेप्ट क्या कहता है, अगर आप सेकंड ईयर में मूव कर रहे हैं तो आपको कायदे से एक लाख अस्सी पे डेप लगाना है। क्यों? क्योंकि दो लाख की एसेट में आपने बीस हज़ार का डेप लगा दिया तो आप कितने की एसेट बची, एक लाख अस्सी। एक लाख अस्सी पे आपको क्या लगाना पड़ेगा, Depreciation. जब आप एक लाख अस्सी पे लगाओगे तो Depreciation आएगा अट्ठारह हज़ार। नेक्स्ट ईयर में आप जब मूव करोगे तो वो आ जाएगा बेटा सोलह हज़ार दो सौ। आप चेक कर पा रहे हो, नोटिस कर पा रहे हो, डेप का अमाउंट क्या हो रहा है, ग्रेजुअली धीरे धीरे कम होता जा रहा है। यहाँ पर क्या होता है, सेम होता है। यहाँ पर दूसरा पॉइंट, असेट की वैल्यू कभी भी ज़ीरो नहीं होती, एमसीक्यू में ज़रूर पूछा जाता है। कोई दिक्कत? आई होप आपने समझ लिया होगा अच्छे से। अब एक एक करके इसको अच्छे से और समझते हैं विद सम एग्जाम्पल। एसएलएम के एक आध क्वेश्चन कराते हैं। कैसे? आपको दे रखी है एक मशीन आपने जो खरीदी बेटा, कितने की, दो लाख की। कोई दिक्कत? इसमें आपने इंस्टॉलेशन इंस्टॉलेशन चार्जेस पे किया, सॉरी ट्वेंटी थाउजेंड, कोई दिक्कत? फिर कह रहा है स्क्रैप वैल्यू जो रही असेट की वो क्या रही भाई, वो रही बीस हज़ार, प्लस में जो लाइफ रही असेट की वो आपने चलाई फाइव ईयर। अब आपको हमने स्टार्टिंग में फॉर्मूला लिखवाया था, क्या था फॉर्मूला इसका? अगर आपको Depreciation निकालना है बेटा तो कौन सा फॉर्मूला होता है? कॉस्ट ऑफ असेट, जो असेट की वैल्यू माइनस में बेटा क्या करना था, स्क्रैप वैल्यू, अपॉन में क्या ले लेंगे आप, life of asset, life of asset. Again रख देते हैं फटाफट से वैल्यू। कॉस्ट ऑफ असेट को बताया था जो भी खर्चा होता सारा कॉस्ट ऑफ असेट हो जाएगा, यानी दो लाख बीस। स्क्रैप वैल्यू आप देख पा रहे हैं बीस हज़ार, अपॉन में बेटा फाइव, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा दो लाख। दो लाख को अगर आप फाइव से काटेंगे forty thousand, that is your depreciation. एक और एडिशनल फॉर्मूला बता देता हूँ अपने बच्चों के लिए, क्या कि अगर आपको रेट पूछ ले, रेट ऑफ डेप, कि Depreciation का रेट क्या होता, यानी कितने परसेंट डेप लगाया, तो उसका फॉर्मूला ध्यान से देख लेंगे। कॉस्ट ऑफ असेट अपॉन में लिखना है बेटा डेप जो भी निकला मल्टीप्लाई में हंड्रेड, क्योंकि ये परसेंटेज में आएगा। कॉस्ट ऑफ असेट आप देख पा रहे हैं दो लाख बीस हज़ार, अपॉन में बेटा फोर्टी थाउजेंड आपका डेप आ जाएगा, मल्टीप्लाई में हंड्रेड, जीरो से जीरो काटेंगे, zero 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 zero, दो से काटेंगे एक सौ दस, अपॉन में दो काटेंगे फाइव, फाइव अपॉन में दो, इसका पचपन का आधा कर दोगे पचास, और ये two point five, seventy two point five percent खत्म। सिंपल क्लियर कट, ये आपका एस एल एम मेथड हो गया। अगेन थ्योरी का पर्पस वीडियो है तो ज़्यादा हम प्रैक्टिकल इसमें करेंगे नहीं, ओनली ओनली थ्योरी थ्योरी। अगला डब्ल्यू डी वी का एक एग्जांपल समझ लेते हैं अच्छे से। डब्ल्यू डी वी में आपको जो जर्नली फार्मूला यूज़ करना होता है वो क्या होता है, अगर आपको डेप कैलकुलेट करना है आपको उठा लेना है अपना असेट, मल्टीप्लाई में ले लेना है रेट, जितने रेट से आप डेप लगा रहे हो अपॉन में हंड्रेड, मल्टीप्लाई में बहुत इंपॉर्टेंट है टाइम पीरियड। जैसे इसमें थोड़ा सा हम अलग क्वेश्चन लेते हैं। मान लो आपने कोई असेट एक अक्टूबर दो हज़ार बेटा चौबीस को खरीदी, कितने की? दो लाख की खरीदी, कोई दिक्कत? रेट दो दे रखा होगा ऑलवेज आपको टेन परसेंट पर एनम। अब अगर आप यहाँ पर डेप निकालना चाहें, अब आप चेक करो, यहाँ पर मैंने जानबूझ करके अक्टूबर लिया, अक्टूबर लिया है तो आपको अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च टोटल आप काउंट कर पा रहे होगे। असेट की वैल्यू दो लाख है, मल्टीप्लाई में रेट टेन बाय हंड्रेड, यहाँ पर आप यहाँ ले लेंगे सिक्स अपॉन में ट्वेल्व। सिक्स क्यों लिया? क्योंकि मैंने असेट को कब खरीदा भाई? एक अक्टूबर, इकतीस मार्च को हम मान, मान के चल रहे हैं कि क्लोज कर रहा होंगे। तो अगर आप इसे कैलकुलेट करते हैं अमाउंट ऑफ डेप कितना आ जाएगा, टेन थाउजेंड। ठीक है, अब मेरे को ज़रूर कमेंट करके बताएंगे बच्चा पार्टी कि आपको कौन सा मेथड पसंद है, एस एल एम या डब्ल्यू टी वी, कौन सा बेस्ट है। ठीक है, अगला इसकी दो एंट्री समझ लेते हैं। बच्चों ने ये भी सोचा नहीं होगा कि ऐसा कुछ भी होता है। इसके अंदर दो journal entries होती हैं जो कि आपको अच्छे से आनी चाहिए। तो कौन-कौन सी जर्नल एंट्री आती है? सबसे पहली असेट परचेज की एंट्री आपको आनी चाहिए।
ये टर्म वन से रिलेटेड है, आई थिंक आता होगा। असेट यहाँ पर जब भी आप परचेज करेंगे कोई भी मशीनरी, तो आपको दिमाग में क्या रखना है, ऑलवेज पेमेंट बैंक से जाएगा, तो जो भी असेट होगा वो क्या हो जाएगा बेटा, डेबिट। कोई दिक्कत। टू में क्या आ जाएगा, बैंक, क्योंकि बैंक से पैसा कम रहा, हो रहा होगा। सेकेंड एंट्री है जो आती है डेप ऑन असेट। अगर आप असेट में डेप लगा रहे हो तो एंट्री क्या हो जाएगी, आपकी असेट की वैल्यू कम होगी, ऑब्वियस ही बात है, तो असेट क्रेडिट। और क्या लगा रहे हो, depreciation, it is a kind of expense, इसलिए क्या हो जाएगा, डेबिट। तो ये प्रॉपर वन शॉट क्या हो गया आपका प्रॉपर depreciation का। आई होप और थैंक यू फॉर वॉचिंग। ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को मस्ट सब्सक्राइब करें, प्लस में वीडियो को share कर दो और पीडीएफ को डाउनलोड कर लो। वन शॉट के लिए रेडी रहो। करना क्या है, कमेंट करें। जय हिंद, जय भारत।